प्रेके बाद एक बार फिर आपका स्वागते चर्चा को फिर शुरू करते हैं भावना मनम आपसे मैं सवाल पुछना चाहूंगी कि कॉंग्रेस का ये कहना है कि UPA ने जो पिछली बार बजट पेश किया था वैसा ही है इस बार का बजट क्या आप सहमत है देखो बजट तो बजट होता है पर बजट में जो अंतर है वो उनको देखना चाहिए सबसे पहले मैं रुजान बेन की जो बात है उस पर थोड़े बात करना चाहती हूं उन्होंने आशंका जताई कि सफाई के लिए खर्चा तो बढ़ा दिया है बजट में पर सफाई हो गया नहीं तो मैं रुजान बेन को आस्वस्त करती हूं कि खर्चा बढ़ाया है हमने टेकनिक में भी परिवर्तन लाए है अभी तक जो टॉइलेट थे उसमें पानी का ज्यादा उप्योग होता था फिर भी सफाई नहीं होती थी इस समबार हमने रेलवे बजट में जैविक टॉइलेट बनाने का सोचा है दूसरा रेलवे में CCTV कैमेरा लगाने को सोचा है ये CCTV कैमेरा केवल सुरक्षा नहीं किन्तु सफाई का भी जान रखेंगे ये दोनों बात को लेकर हमने यहां रेलवे में CCTV कैमेरा रखने को कहा है अगर कोई गंदगी करेगा तो डंड़ नहीं होगा और सफाई जरूर रहेगी धीरे धीरे अच्छी तरह से होगा आपकी बाता दो प्रियोज ना आए आपकी पेंडिंग पढ़िये अगी तक आप करने जा रहे हो और आपके बाकी काम हमको करना पड़ता है बावनाजी ने जो अभी बता है मैं बहुत इंप्रेश हो गई के ये कैमेरा रखेंगे हम डंड करेंगे लेकिन उसमें फिर करॉप्शन ना जाए वह आप देख लेना कि डायरेक्ट डायरेक्ट सेटिक ना हो जाए कि कैमेरा है तो ध्यान होगा लेकिन पता नहीं कही बार क्यानि सेटिक धेख लेकिन जो आप बॉल हो गहाई हो मैडम बहुत सही काने ने अधी तॉलोगा अ self cleansing toilets होते हैं जिसमें water कम use होता है वो हो जाना चाहिए ऐसा कुछ करके जल्दे दिखाओ बारता मत करो मेरी इतनी request है रुजान जी आप पार्पाइब बताया है इन्होंने बाते करने में तो एक्सपर्ट है सो बहुत अच्छा इंगा सुनली जी रुजान जी जो कहती है मैं उनको एक सवाल पूछती हूँ कि आप अगर कोई industry छोटी सी क्योंकि वो industrialist है तो अगर एक छोटी industry सुरू करती है तो पहले invest करना पड़ता है फिर आपको training देना पड़ता है workers को बाद में आपको वो सब machinery लगानी पड़ती है और फिर production होता है समय लगता है कि अगरे आपका कहना बिलकुल सही है लेकिन नए industry नहीं है ये तो सालों से railways चल रही है इनकी नियत सही है भाला बला के बता दिया कि महंगाई बढ़ाना चाहते है अपकी बाद महंगाई बिना की सरकार तो महंगाई तो सर पे डाल दिया ये कहां कहते हिनकी नियत सही नहीं है मगलता हूँ और आपने जो सफाई की बाद 14 टका का बहुत ज्यादा बज़जटका है बहुत 14 टका ये बढ़ा करके भी कुई फैदा ने दिया इस बज़ट में बढ़ा के कोई फैदा ने से चलाया नहीं कैलास जी रिपी मॉडल के नाम पे आप दोने के जगड़ों में परिणाम ये आ रहा है कि रेल में इतना आप देखते हैं घाटा है आपकी मज़़े से घाटा है घाटा नहीं वह अगर गात ये बात यहीं में कर रहे हूं कि पहन जी को भी रिजाइन करना पर दाता हूं अगर 30,000 क्रड़ों रूपय का घाटा होता अगर 30,000 क्रड़ों रहे हैं आप 30,000 क्रड़ों का घाटा होना चाहिए घाटा तो मात रहा है आप लोग को जूठ बोलना जोर से बोलना बार बोलने की आदत पड़े हुए और आपको मेंटेन कर रहे हो अब आपकी सफाई के भी बात को से बताता हूं मैं खुद जब जाता हूं राजधानी में तो मुझे याद है कोई ट्वलेट साब कनल आदमी आकर लिखवा गया जाता है कि देखलो साब सफाई है की नहीं है तो जो यातरी कर रहा है जो यातरी ट्रेवल कर रहा है उससे अचा सटीफिकेट कौन दे सकता है उसके जगे आप क्या करोगे थर्ड पाटे इंस्पेक्शन दखोगे कंसल्टेंट डखोगे एक नए दुकांदार आगए एक नए दलाल आगए एक नए करपसन आज लोग आगए रुजान की बात सही है मैनेजमेंट अच्छी है करपसन उसको रोकना है उसको रोकने की जुरोत है मैडम ठेला से ट्रॉइलेट रिउस रिटा माँट का वाटर रिउस होता है आपके खाने के लिए आप जो खाते हैं राधनी में या तो अलिग ट्रेन में आपने इस तरे का वेल चलाया है जो पूर ही हमारी इंदुस्तान की जनता जानती है तेस की जनता का मज़ा उडा रही हो मजाक आपने उड़ाया अभी तक, अभी तक आपने मजाक उड़ाया उड़ाया हम तो सेवा कर रहा है आप सुन लेजे, जो अभी जो । टीवी चनल ने दिखाये वो तो चार दिन पहले दिखाया था और अभी चार दिन में BGB की सरगा है तो इनको देखा नहीं है इसका मतलब यह है कि पहले भी होता तो मेरे को नया क्या मिला एज वोटन मोदी सरकार में मेरे को नया क्या मिला जो मेरी अप्वेक्षिया है जी रुजान जी यहां पर नया मिलने वाला है बहुत कुछ नया मिलने वाला है अगर आप पानी की बात कर रहे हैं खाने की बात करें तो बड़े-बड़े स्टेशन पर बड़े-बड़े फूट कोट शुरू किये जाएंगे ऐसा भी प्रावधान किया गया है इस बजट में बावना जी आप क्या कहेंगे अगर बड़े-बड़े फूट कोट खड़े होंगे तो किस तरह का खाना मोहया कराया जाएगा यहां पर जब पानी अभी साफ नहीं है और वो सरकार घाटे में भी नहीं थी और कम किराय में ये सुविधाय उपलब थी अगर जादा किराय ल इसलिए हमें बढ़ाना पड़ा और जो घाटा है आज रेल में रेल भुगत रही है वो उनके कारण है क्योंकि नौकरियों में देखो केंटिन कॉंट्राक में देखो खाने के कॉंट्राक में देखो विस्तर के कॉंट्राक में देखो उन्होंने पैसे ही लिए है जनता का कर लो पर आप बोलो जीरो से चालू करोगे जैसा करोगे रहा है और हम तो आपको अच्छी सुविधाद देकर इनकी करनी और कतनी में फर्क है और वो गुजरात मेट्रो बता रहा है है बता दूँ यह जो खाने फूड कोट की आप चिंता मत करना क्योंकि जैसे की स्टेंड़ कमनी जाएंगी जैसे की मैक डानल्ल्स लोग या कि फिशल लो पीसार ते इस्टेंडर कमनी आइगी तो उनके स्रेट्स ऑल ओर इंडिया स्टेंड़रत रहते है इसलिए उसमें चिं मिले वो मेरा हमेशे मांगे लेकिन आप यह गवर्मेंट लेट लेकिन आपने भावना जी को भी बुलाएंगे को भी बुलाएंगे और तब हम देखेंगे कि आच जो हमने डिसकस किया है वह उस वक्तने क्योंकि 9 months is long enough time for implementation और सफाई के अगर हम काम बात करें तो सफाई के जो कर्मचारी है उनका अगर सफाई के दौरान मौत हो जाती है ट्रेन हादसे में और ऐसा होता आया है और ऐसा होता है तो उनके लिए क्या प्रावधाने भावना जी हमने यहाँ पर कर्मचारी के लिए भी फंड रखा हुआ है उनके पैंसन के लिए भी फंड अच्छा सा रखा हुआ है और काम के समय में जो मृत्य होती है तो उनको भी हम मौावजा देते है यह कोई नई बात नहीं है पहले जो सरकार हमारी दे हमने रखा आप कहा रखा है अपने रखा है हमने रखा है हमारी सरकार थी आप क्यूं ज़र्च ले रहा हो अभी दो आयां दो दिनिन भाड़ा प्रणक और कोई काम नहीं किया आपने यह तो काम अच्छा प्रता हो 41 तो रहेगी एक अच्छी सी simulation system भी किया है ये आपको rail budget में नई बात है simulation system ये है कि पटरी पर कुछ भी गलत है आपका तो पता चल जाएगा अकस्मात की जो संख्या है वो बहुत ही कम हो जाएगी देखो rail अकस्मात बहुत होते हैं और जनता का विश्वास rail पर से उठ गया है तो इसलिए हम सबसे पहले सुरक्षा और सलामती के लिए भी ये काम कर रहे है अभी तक ये कांग्रेस कर सकती थी क्यों नहीं किया ये सवाल है कांग्रेस के लिए तो लोग मरते हैं तो रोट से लोग विशाट उठ गया आज नियम पालन करना मेंटरस करना अपनी जवाब दारी है और हो System की जात हुआ और एक्षेन करें नहीं छाषा रहा हूँ हम अकसमाट को रोकने की कोशिश करते हैं जो हमने किया है उससे जरूर कर्समात की संच्या बहुत ही नहीं अड़िए पहुत ही काम हो जाएगी इसका कि हो और इसे बढ़ा किस्मात क्या चाहिए इस देश को समय मर्याला की वजदे नहीं हमें इस प्रोग्राम को भी यहां पर खत्म करना पड़ेगा कैलाज जी आपका बहुत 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 शुक्रिया हमार साथ जुनने के लिए और भावना जी आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया हमार साथ जुनने के लिए आखिरकार यहाँ पर सवाल कई सारे खड़े होते हैं हर साल आम आदमी को यही चिंता रहती है कि जनरल बजट उसके लिए कैसा होगा रेलवे बजट उसके लिए कैसा होगा क्योंकि भारत एक इतना बड़ा देश है इतना विशाल देश है और जिसका जो ट्रैक है वो बहुत ही लंबा है और पूरी दुनिया में इसकी सराहना की जाती है यहाँ पर मोदी सरकार ने जो बजट पेश किया है उसमें कहा गया है कि लोगों की जरूरतों पर खास ध्यान दिया गया है जी हाँ बिलकुल लोगों की जरूरत है कि उन्हें जल्दी पहुँचना है उन्हें अच्छे से पहुँचना है उन्हें फुल सिक्यूरिटी के साथ अपने डेस्टिनिशन पर अपनी मंजिल पर पहुँचना है लेकिन साथ साथ ये भी लोगों की जरूरत है कि उनकी जेब पर ज्यादा बोज ना पड़े